नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 19 अगस्त 2022 की हिमाचल प्रदेश की आज की सभी टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आज की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है, लंपी स्किन डिसीजेज। हिमाचल में लंपी रोग के जो है 1522 नए मामले, 15 पशुओं की जो है मौत हो चुकी है। तो पंचायती राज मंत्री वीरेंद्र कंवर ने कहा कि प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों में गोवंश में लंपी चमड़ी रोग फैलने की आशंका को कम करने और नियंत्रित करने के लिए प्रदेश सरकार ने पशुपालन विभाग के माध्यम से त्वरित कदम उठाए हैं। पीएम मोदी रैली बिलासपुर के लुहणू मैदान में होगी। पीएम मोदी की जनसभा, प्रशासन ने शुरू की तैयारियां। तो एम्स बिलासपुर में प्रशासनिक और एम्स के अधिकारियों के साथ उपायुक्त बिलासपुर पंकज राय की अध्यक्षता में समीक्षा बैठक हुई। बैठक में कार्यकारी निदेशक डॉक्टर वीर सिंह नेगी ने उपायुक्त बिलासपुर को जो है तैयारियों से संबंधित ब्यौरा दिया। कोरोना वायरस अपडेट, हिमाचल में एक कोरोना संक्रमित की मौत, तीन सौ अठासी नए पॉजिटिव मरीज जो हैं आए हैं। तो प्रदेश में गुरुवार को तीन सौ अठासी लोगों के कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। कोरोना सक्रिय मरीजों की संख्या 2319 रह गई है। हिमाचल मकान पर गिरा पर पेड़ गिरने से जो है युवक की मौत, भूस्खलन से मार्ग बाधित, बंजार के जो है 11 स्कूल 20 अगस्त तक जो है वो बंद कर दिए गए हैं। तो बारिश से हिमाचल प्रदेश के जिला हमीरपुर के उपमंडल भोरंज के जो है अठारह गाँव में गुरुवार सुबह 9 बजे स्लेटपोश मकान पर चीड़ का पेड़ गिरने से मकान की दीवार ढह गई। इससे घर के अंदर मौजूद नेपाल मूल के युवक साजन बत्तीस वर्षीय पुत्र फूलाराम की जो है मलबे में दबने से मौत हो गई। उधर भूस्खलन से जो है मार्ग बंद होने पर बंजार के 11 स्कूलों में 20 अगस्त तक जो है अवकाश घोषित कर दिया है। प्रधानमंत्री आवास योजना हिमाचल में अगले दो महीनों में बनकर तैयार होंगे 2000 मकान। तो प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के तहत जो है 5600 मकानों का निर्माण किया गया है। इस योजना के तहत प्रदेश के लिए 10,000 से जो है ज़्यादा मकान स्वीकृत किए गए हैं। अगले दो माह के भीतर 2000 से अधिक मकान जो है निर्मित होंगे। एचपीयू शिमला बीएड सीट आवंटन की सूची जारी, 22 अगस्त तक जमा होगी फीस। तो गुरुवार को विश्वविद्यालय ने बीएड की प्रवेश परीक्षा की जो है श्रेणीवार जारी मेरिट और विद्यार्थियों की ओर से अपलोड किए गए दस्तावेजों के आधार पर पहली सीट आवंटन जो है सूची जारी कर दी है। फायर सहकारी सभा भवन में भड़की आग, साठ सिलेंडर फटने से हुए जोरदार धमाके, लोग सहमे। तो शिमला जिले के कोटखाई के उप तहसील कलबोग में दिन तीन दिनों में जो है दूसरा बड़ा अग्निकांड सामने आया है। बुधवार रात को सहकारी सभा कलबोग का दो मंजिला भवन जो है आग की भेंट चढ़ गया है। तस्वीरें आप देख सकते हैं।
हिमाचल कैबिनेट 22 अगस्त को होगी हिमाचल कैबिनेट की बैठक, इन फैसलों पर लग सकती है मोहर। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में प्रस्तावित इस बैठक में खैर कटान की नीति और प्री प्राइमरी शिक्षक भर्ती जैसे एजेंडे जा सकते हैं और इन पर निर्णय हो सकते हैं। आज से गति पकड़ेगा मौसम मानसून, तीन दिन येलो अलर्ट, मौसम विभाग ने जारी की एडवाइजरी। तो हिमाचल प्रदेश में शुक्रवार से जो है मानसून फिर सक्रिय होने वाला है। प्रदेश में तीन दिनों तक भारी बारिश का पूर्वानुमान है। भारी बारिश को लेकर मौसम विभाग ने जो है येलो अलर्ट जारी किया है। इक्कीस अगस्त तक प्रदेश में भारी बारिश बारिश का अलर्ट जो है जारी किया गया है, जबकि 22 अगस्त तक प्रदेश में मौसम खराब रहेगा। पॉलिसी के फेर में उलझे अंशकालीन जलवाहक। तो लंबे समय से स्कूलों में पॉलिसी के फेर में उलझे अंशकालीन जलवाहकों का मामला कैबिनेट में आएगा। यह पूरा मामला under under secretary education Navneet Kapoor देख रहे हैं और चर्चा के बाद इसे फाइनेंस में ले जाया जाएगा। उसके बाद राहत देने के लिए इसे कैबिनेट में अप्रूवल मिलेगी। हिमाचल के जो है चार हज़ार सात सौ सतासी सरकारी स्कूलों में जल्द शुरू होगी pre primary class, Govind Thakur. Himachal में जो है 500 एलोपैथी तथा आयुर्वेदिक चिकित्सकों के जो है 200 पदों पर जल्द होगी भर्ती। श्री रेणुका जी में जो है जन्माष्टमी के अवसर पर स्वास्थ्य मंत्री राजीव सैजल ने किया ऐलान। तो हिमाचल के अस्पतालों को जल्द ही 500 एलोपैथी तथा 200 आयुर्वेदिक चिकित्सक जो है मिलेंगे, जिससे अस्पतालों में डॉक्टरों की कमी भी कम हो जाएगी। यह बात स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण तथा आयुष मंत्री डॉक्टर राजीव सैजल ने गुरुवार को श्री रेणुका जी विधानसभा क्षेत्र के गांव बचेड़ का बाग में जन्माष्टमी के अवसर पर कहे। तो दोस्तों ये थी आज की टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।